Hello friends, welcome back to my channel. और ये रक्षाबंधन वाले दिन का vlog है, क्योंकि रात में थी स्टार्ट रक्षाबंधन, तो मैंने फिर है ना रात में ही रक्षाबंधन मना लिया था बच्चों का, और मेरा तो पहले ही हो चुका था, बस मुझे पूजा करनी थी। तो उससे पहले मैं ना रात में खाना बना के रख रही थी, क्योंकि नौ बजे के बाद का ऐसा था कि मुहूर्त है, तो फिर मैं सोचा अपने सारे काम पहले कंप्लीट कर लेते हैं और देन उसके बाद और काम करेंगे, स्टार्ट करेंगे अपना पूजा का। और इस बार ना सच बोलूँ तो रक्षाबंधन का बिल्कुल मज़ा ख़राब हो चुका था, बस उतना मज़ा नहीं आ रहा था, वरना मैं हर साल बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करती हूँ। तो यहाँ मैं मीठी सेवइयाँ बना रही थी और थोड़े से दूध में मैंने सेवइयाँ पहले डाल दी थी, क्योंकि इसमें जितना हम लोग दूध डालते हैं ना ये उतना ही एब्जॉर्ब कर लेता है, बिल्कुल सूख सूख जाता है, ऐसा लगता है कि इसमें कोई दूध है ही नहीं। तो इस बार मैंने थोड़ा सा दूध डाला और थोड़े से घी में ना बादाम फ्राई कर लिए थे, बहुत थोड़ा सा घी था जिससे कि मैं सारा जो है सेवइयाँ में ही डाल पाऊँ। और एक कटोरी दूध मैंने अलग निकाल लिया था। देन जैसे ही ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगी सेवइयाँ तो मैं उसमें और डाल दूँगी। तो यहाँ मैंने अपने बादाम डाल दिए थे, इससे टेस्ट ना बहुत अच्छा हो जाता है। तो बस यहाँ पे मीठी सेवइयाँ बिल्कुल रेडी थी और ये बहुत ज़्यादा यमी बनी थी। इसमें मैंने थोड़ी सी ये इलायची कूट के डाल दी थी, थोड़ा सा पाउडर कर लिया था। तो पूजा में एक्चुअली ये अच्छा होता है, इसको हम लोग अक्सर बनाते हैं। तो जैसे ही मेरी पूरी सेवइयाँ बन गई थी, देन इसमें मैंने अपना जो है चीनी ऐड कर दी थी, ज़्यादा बॉयल नहीं करना था मुझे। तो बस अब मैं कर रही हूँ बच्चों के लिए पूजा की थाली रेडी। और यहाँ है ना काफ़ी सारी राखियाँ हैं जो हम मैंने भी ली थी और कुछ उसकी चाची ने दी थी। तो ये सारी राखियाँ मैं एक साथ में रख लूँगी, जैसे मेरी थी, मेरे हस्बैंड की थी, तो वो सारी मैं रख लूँगी। बुआ की राखी अभी तक नहीं आई थी, नहीं तो इस प्लेट में बिल्कुल भी स्पेस नहीं होना था, बहुत सारी राखियाँ इकट्ठी हो जाती हैं हमारे पास। तो बस अभी यही रुई बांधेगी हम सबके। तो यहाँ पे है ना मैं जितना भी प्रोग्राम था ना, जो सुबह अच्छा लगता है, नेक्स्ट डे छुट्टी भी होती है बच्चों की, तो वो सब अच्छा लगता था। बट इस बार ना थोड़ा सा ऐसा लगा कि बस एक फॉर्मेलिटी की अभी रक्षाबंधन है तो इस टाइम पे मनाना है, सब कुछ उतना अच्छे से नहीं चला। बट ये है कि बच्चों ने ना रात में भी बहुत इंजॉय कर लिया था, बड़े एक्साइटेड थे कि हमें कपड़े पहनने हैं, फटाफट रेडी कर दो और देन हमें ना राखी बांधेंगे। तो बच्चों को तो बहुत अच्छा लगता है, तो उनके थोड़ा सा है ना उनके लिए भी इंजॉय हो गया। और छुट्टी का कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि मॉर्निंग में नहीं थी रक्षाबंधन, नेक्स्ट डे इनको स्कूल जाना था, तो यहाँ मुझे फटाफट से ये सारे काम करवा के बच्चों को सुलाना भी था। तो बस अभी विशु है ना बहुत आराम से राखी बंधवाता है, टीका लगवाता है, क्योंकि अब ये बड़ा हो गया है, नहीं तो आप पिछले vlogs चेक करेंगे ना मेरे आ, मैंने दूसरे चैनल पे भी डाला हुआ है, तब तो ये बहुत ज़्यादा छोटा था। तो अभी तो बड़ा इंजॉय किया दोनों ने, अपने आप से ही रेडी हो गए थे, बहुत खुश थे। तो यहाँ एक चीज़ क्या हुई ना कि जो अभी आपको है ना आगे वीडियो में दिखेगा, बताऊंगी कि क्या हुआ। तो देखिए यहाँ है ना मैंने आ, कुछ पैसे ऐसे ही रख दिए थे, क्योंकि इस बार ना मैं अरु के लिए गिफ्ट लाना भूल गई थी कि विशु की तरफ से ना कुछ गिफ्ट भी होगा। ये मेरे दिमाग से बिल्कुल स्किप हो गया था कि इसको है ना कोई गिफ्ट भी देना है। <laughs> तो बस दोनों के लिए ना कुछ था नहीं, तो मैंने पैसे रखवाए, चॉकलेट रखवा दी थी, क्योंकि इनको खीर तो रात में ये बिल्कुल अभी खाने वाले नहीं थे। तो बस यहाँ पे विशु को पूरी चॉकलेट खानी थी और उसको है ना हाफ बाइट करना नहीं आता है किसी के हाथ से, और अरु को डर लग रहा था कि कभी वो उसका है ना उंगली कट ना कर दे। तो बस वही सब चल रहा था। और then यहाँ पे अरु के पास भी कोई ख़ास ऐसा गिफ्ट नहीं था, तो उसने भी है ना बस विशु को चॉकलेट दी और साइड में ऑटो देख रहे हैं ये वाला दे दिया था, इसी का ही टॉय था तो उसको पकड़ा दिया था। Then ये वाली राखी अरु को उसकी बहन बांधती है कि भाई भाई हो या बहन हो, दोनों को एक दूसरे की रक्षा करनी है, तो बहनें बहनें भी आपस में ये बांध सकती हैं। तो यहाँ हुआ ये था कि मैं टेबल के ना हाफ कॉर्नर पे जैसे बैठ जाती हूँ ना, वो टेबल टूट गई और मैं धड़ाम से यहाँ गिरी हूँ। वो तो शुक्र है कि बस मेरे हाथ की हड्डी का कचुरमा नहीं बना <laughs> बच गया। तो बस ये टेबल पलट गई थी, तो मेरे को थोड़ा सा हाथ में पेन था, बट ये नेक्स्ट मॉर्निंग का है। और then फिर अब नाश्ते की तैयारी शुरू हो गई थी। अरु को मैं स्कूल भेज चुकी थी, उसका उसको भी मैंने है ना ये बेसन का चीला रखा था, उसकी मैं वेजिटेबल्स वगैरह मैं ऐड नहीं करती हूँ, और बाकी विशु के मैं और उसके पापा के मैं ना मैं ये वेजिटेबल्स ऐड कर देती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं है ना वेजिटेबल्स चीला बना रही थी नाश्ते के लिए। और सुबह का जो टाइम होता है ना बहुत ही सुपर फास्ट वाला रहता है मेरे लिए, सभी औरतों के लिए, मतलब सुबह हमारे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता। और यहाँ थोड़ा सा क्या था।
रक्षाबंधन की वजह से है ना जो एक कन्फ्यूज़न था कि नेक्स्ट डे तो छुट्टियाँ चाहिए ही थी, बट ठीक है हमारे लिए छुट्टी नहीं थी। तो जो मेरी हाउस हेल्पर थी वो इस दिन छुट्टी पर थी, तो मेरे लिए अभी यहाँ पे ना बहुत सारा काम था करने के लिए। तो यहाँ मैं पहले है ना आ, मैंने रात में ही है ना आ, जो है राजमा गला दी थी, दाल मखनी बना रही हूँ मैं यहाँ पर दाल मखनी। और ये है ना मैंने सोचा था कि नेक्स्ट डे अच्छा लगेगा, थोड़ा सा इसे भी देख के फील आएगा कि कुछ तो है। तो यहाँ पे मैं साथ के साथ में है ना दो तीन काम एक साथ में कर रही थी, जैसे ये वेजिटेबल चॉप करना साथ में, क्योंकि मुझे चीला भी बनाना है और मेरी दाल मखनी तो रेडी हो ही रही है, उसका पूरा मसाला मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है, तो वो धीरे धीरे भुनता रहेगा। और दूसरी साइड पर मैं अपना चीला भी बना दूँगी। और रोटी बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बट जो नाश्ता रहता है ना वो मैं तब तक दे देती हूँ कि अपना जो है नाश्ता करेंगे तब मैं उसके बाद रोटियाँ सेक दूँगी। और यहाँ मुझे है ना एक रहता है कि साथ में ना विशु के भी स्कूल जाने का टाइम हो जाता है, तो उसकी भी तैयारी मुझे करनी पड़ती है। तो ये जो टाइम रहता है तो दो तीन काम जितने हो सकते हैं वो एक साथ में करती चली जाती हूँ। और इस टाइम पे बिल्कुल भी है ना स्लो होने का नहीं रहता है, ऐसा लगता है कि झटपट काम किए जाएँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, एक आध को तो लेट हो ही जाएगा। और मुझे पूरा जैसे विशु को रेडी करना होता है, उसका लंच तैयार करके रखना होता है। तो बस यहाँ पे मैंने है ना दाल मखनी जो है अच्छे तरीके से है ना सीटी लगा ली थी, क्योंकि ये घुली हुई अच्छी लगती है, खड़ी अच्छी नहीं लगती है। तो जब तक मेरा मसाला हो रहा था तो तब तक मैंने ना इसको एक दो सीटी और लगा ली थी, जिससे कि ये अच्छे से घुल जाए। तो बस यहाँ पे मेरी कुछ कुछ तैयारियाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। और क्योंकि दाल मखनी है तो मक्खन के बगैर तो ये वैसे भी अधूरी है, तो मैंने अच्छे खासा इसमें मक्खन भी ऐड कर दिया था। और जैसे क्रीम रहती है तो कटोरी में क्या था, एक हाफ़ कटोरी मैंने जो घर की दूध की मलाई रहती है ना वो निकाल ली थी, क्योंकि इसकी मेरी ऐसी कोई तैयारी नहीं थी, या मैं ये कह लूँ कि मैं बाहर से जो अमूल क्रीम वगैरह रहती है ना उसका बहुत कम यूज़ करती हूँ, क्योंकि हर बार ऐसा प्लान नहीं होता। मैं रात में सोचती हूँ और रात में ही उसे भिगो के रख देती हूँ, तो जो मलाई वगैरह रहती है वो मैं घर की ही यूज़ करती हूँ। तो जी बस यहाँ पे दो काम हो चुके हैं। अब काम है जो मैं हाफ़ है ना लंच पैक कर देती हूँ। मतलब एक तो रहता है जैसे दाल सब्जी या जो भी बनती है वो तो हम बाद में ही पैक करेंगे, बट फ्रूट कट करके रखना या दही या छाछ, तो वो मेरा हाफ़ <laughs> लंच है जो जिसे मैं पहले ही बीच बीच में मतलब कुछ और काम ना करके इसे पैक कर देती हूँ, जिससे कि मैं ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो मैं भूल ना जाऊँ। तो बस अभी मुझे है ना जूस की भी तैयारी करनी है। मैंने हस्बैंड को है ना अभी जैसे बताया था कि उनकी तबीयत ख़राब हुई थी। हालाँकि ये सुबह सुबह मैं जूस निकालना करना मुश्किल है मेरे लिए तो मैंने रात में ही जो थे मौसमी है ना छील के रख ली थी और इसमें मैं थोड़ा सा ना एप्पल ऐड करूँगी। तो डेली जूस निकालना मेरे लिए बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे काम होते हैं जिसमें कि जूस निकालने का मतलब है बहुत ज़्यादा टाइम लगना। बट अभी मजबूरी भी थी देना आ, है उनको जूस वगैरह। हेल्थ का अभी कुछ टाइम तक ना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे है ना मौसमी का जूस निकाल रही हूँ तो इसमें से ना बहुत सारे बीज निकलते हैं। अगर मैं उसको उसी में ग्राइंड कर दूँगी तो वो थोड़ा सा ना कड़वा हो जाएगा। तो थोड़ी सी मेहनत मेरी यहाँ चल रही थी तो देखिए इतना सारा निकलता है इसमें से तो मैं ग्राइंडर में ही कर देती हूँ और देन उसके बाद उसे छानती हूँ। तो यहाँ मेरी दाल मखनी रेडी हो गई थी तो मैंने बीच में ना पहले उसे टिफ़िन में लेके बाहर रख देती हूँ जिससे कि ठंडा हो जाए। तो अभी तक यहाँ जूस निकला नहीं था बट उसको टाइम लगेगा तो मैंने जब तक बेसन का चीला तवे पे डाल दिया था जिससे कि वो अपना जो है बनता रहेगा। हस्बैंड जब आएँगे तो मैं उनको ये दे दूँगी। तो यहाँ अभी चाय नहीं बन रही थी, उसके जगह पे मैं जूस निकाल रही हूँ। तो देखिए जल्दबाजी में मेरा चीला भी बिल्कुल टूट गया, बट ठीक है, ऐसा बीच में हो जाता है क्योंकि <laughs> मेरे, मैं इधर भी थी उधर भी थी, ऐसा चल रहा था। तो देन उसके बाद फिर थोड़ा टाइम लगा जूस निकालने में, तो एक टाइम और लगता है इसे छानने में, तो मैं अभी वही कर रही थी। तो ग्राइंड करने से है ना जूस अच्छा खासा निकल जाता है। मैं जूसर में कभी नहीं निकालती हूँ, उसमें ये सारा है ना पल्प साइड में रह जाता है। तो देखिए इसमें अच्छा खासे तरीके से है ना जूस निकल जाता है, इजी रहता है, बट सुबह थोड़ा सा मुश्किल रहता है मेरे लिए ये सारे काम करना। तो बट ये है कि धीरे धीरे हो गया, सब कुछ हो गया। यहाँ पे ब्रेकफास्ट रेडी हो गया। अब मैं जो है लंच के लिए रोटियाँ बना लूँगी, पैक करनी है। तो जब तक ये अपने खा पी के रेडी होंगे जब तक मेरा काम हो जाएगा। तो देखिए बस यहाँ पे मैंने रोटी वगैरह सेक ली है और अब ये लंच पैक हो चुका है। और यहाँ जो अभी आधा काम निपट चुका है, अब मैं अपने बेटे को रेडी करती हूँ और उसका लंच साथ के साथ में पैक कर देती हूँ। तो यहाँ मेरा काम है ना कम्प्लीटली ख़त्म हो जाता है, जो भागा दौड़ी वाला रहता है। <clears throat> तो बस यहाँ पे देखिए अभी मैं विशु के लिए रख रही हूँ और ये रखने के के साथ साथ ना मैं उसको रेडी कर देती हूँ, क्योंकि इसको बिल्कुल सिम आँच पे रखती हूँ मैं, जिससे कि उसका जो है ब्रेकफास्ट बन जाए। तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिलैक्स करने बैठी हूँ और विशु को जब छोड़ के आती हूँ तो मैं स्टेयर्स का यूज़ करती हूँ, मैं लिफ्ट का यूज़ नहीं करती हूँ, तो मैं बहुत थक जाती हूँ, तो आके थोड़ा सा रेस्ट करती हूँ। तो उसके बाद देखिए घर पूरा बिखरा हुआ रहता है, उसको समेट के रखती हूँ। सुबह ही वो सारी टॉयज़ वगैरह बिखेर देता है।
तो यहाँ स्टार्ट तो फिर मेरा किचन से ही होता है, बाकी तो टॉयज़ मैं इसलिए उठा के रख देती हूँ क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा घर ना बिखरा हुआ लगता है। देन अपने किचन से मैं पहले स्टार्ट करती हूँ अपने घर की साफ़ सफाई, क्योंकि किचन में जितना भी हम लोगों ने cooking किया होता है, पत्थर पे जितनी भी चीज़ें रहती हैं ना, तो वो नीचे गिरती हैं, तो इसलिए सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा यही रहता है कि मैं पहले अपने किचन को साफ़ कर दूँ। तो यहाँ से टोटल मेरा जो काम होता है पूरा एक घंटे का रहता है, यानी कि पूरा 60 मिनट्स आप समझ लीजिए, उससे ज़्यादा नहीं होता है। इतने में है ना झाड़ू पोछा और ये किचन को मिला के पूरा काम मेरा हो जाता है, तो इतना देर देना पड़ता है। और जब मेरी हाउस हेल्पर आती हैं तो उस टाइम पे मैं अपना दूसरा काम करती हूँ, वो मेरा एक टाइम बच जाता है। तो मुझे है ना काफ़ी रिलैक्स फील होता है, मैं अपनी किचन को या दूसरी और चीज़ों को है ना डस्टिंग वगैरह कर पाती हूँ। तो यहाँ अभी किचन में है ना बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, तो मैं इसको अच्छे से क्लीन कर लूँगी अपने क्लीनर से, और सूखे कपड़े से मैं इसे ज़रूर पोंछती हूँ, चाहे मैं क्लीनर से ना भी करूँ ना तो भी गीले कपड़े से पोंछने के बाद सूखे कपड़े से ज़रूर पोंछती हूँ, जिससे कि उस पर कोई किसी तरीके का ना पानी का स्पॉट्स ना रहे। जब घर से सब लोग चले जाते हैं ना तो आ, काम करना थोड़ा सा इजी हो जाता है, क्योंकि इस बीच आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता है। तो ये टाइम ना मुझे बहुत सही लगता है, चाहे हाउस हेल्पर आए या ना आए, बट मैं अपना काम है ना बिल्कुल टाइम से और बहुत इजीली कर लेती हूँ। बीच में मैं जब तक ये लोग जाते नहीं हैं ना कुछ नहीं कर पाती हूँ। पहले कर लिया करती थी जब विशु नहीं स्कूल जाता था तो थोड़ा सा टाइम रहता था, बट अभी उसका भी टाइम मुझे देना पड़ता है। तो मैं ना ये सारे काम इन सब के जाने के बाद स्टार्ट करती हूँ, जिससे कि है ना थोड़ा सा मुझे भी आराम से काम करने का मौका मिले। नहीं तो ये सारे काम मैं हड़बड़ी में बिल्कुल नहीं कर सकती हूँ कि मुझे जल्दबाजी में कोई काम करना है। तो बस यहाँ पे मैं अपना जो है बिस्तर झाड़ के देन उसके बाद मुझे करनी होती है झाड़ू पोछा। और कई बारी हम लोग जब घर के काम करते हैं ना तो मेरा एक सिंपल सी चीज़ है कि जो घर को साफ़ रखने में ना बहुत हेल्प करता है। तो यहाँ है ना मेरा जो जितना भी सामान है ना उसको मैं हटा के करती हूँ, उसको बाद में एडजस्ट करती हूँ। तो यहाँ देखिए मेरी ये टेबल टूट चुकी थी, बट अभी ये काफ़ी लंबे टाइम यहाँ रखी रहने वाली है, इसका हम कुछ करेंगे।
तो बस यहाँ पे मैं ना सोफ़े वगैरह सब कुछ इधर उधर कर देती हूँ और मुझे है ना वही सही लगता है कि सामान है ना इधर से उधर करके मैं अपने घर को साफ़ रख पाऊँ। तो यहाँ मैंने है ना अच्छी खासी वॉल्यूम में ना गाना चला दिया था, देन उसके बाद मैंने इसको हाइड कर दिया है। आप बताना कौन सा गाना मैं सुन रही थी। तो गाना सुनते सुनते है ना मैंने बहुत मुझे अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा फील हो रहा था। मैं हमेशा नहीं सुनती हूँ लेकिन कई बारी अपने टाइम के ना गाने चला लेती हूँ। देन उसके बाद जब मैं पोछा लगा लेती हूँ तो पोछा है ना मैं कंप्लीट ड्राई करने के लिए रख देती हूँ और सारे मैट्स को एज इट इज़ फिर बिछाती हूँ, क्योंकि बिना मैट के है ना मैं घर का कोई भी हिस्सा नहीं छोड़ती हूँ, सब जगह मैट रहता है और जिससे कि पैर पोंछ के बिस्तर पे चढ़ा जाए। और किचन में तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ सकती, दरी है ये तो यही मुझे अच्छी लगती है क्योंकि जब ये गंदी हो जाती है ना तो मैं थोड़ा सा इसको पलट देती हूँ, अलग फोल्ड कर देती हूँ तो काफ़ी अच्छे चल जाता है। तो बस यहाँ पे लास्ट मेरा रहता है कपड़े, जो दूसरे कपड़े रहते हैं वो वॉशिंग मशीन में डालना और सारे खिड़की दरवाजे बंद कर देना और देन अपना जो है जैसे ही विशु आ जाता है तो लंच, नहा धो के अपना लंच करना। तो देखिए बस यहाँ पे मैंने अपने दाल मखनी बनाई थी, राइस बना दी और ये हो गया मेरा कंप्लीट लंच की थाली। तो यहाँ विशु और मेरा दोनों का लगता है, उसको खीर से खिलाऊंगी और रोटी खाएगा, मैं राइस इंजॉय करने वाली हूँ क्योंकि थोड़ा सा जल्दी जल्दी मुझे यही अच्छा लगा। और इसी के साथ मैं अपने vlog का भी एंड यहीं पे करती हूँ। vlog पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना अगर आप चैनल पर नए हैं तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching. Bye.